Hello friends, I am Ankit Bhatt. स्वागत है आपका उत्तराखंड ऑनलाइन एजुकेशन हब में। तो गाइस, पिछली वीडियो में उत्तराखंड का इतिहास चल रहा था हमारा। फर्स्ट में हमने पढ़ा उत्तराखंड का प्राग ऐतिहासिक काल, उसके बाद उसके 25 मोस्ट important क्वेश्चन किए। तो आज हम चलेंगे गाइस दूसरे ऐतिहासिक काल में, जो कि है आद्य ऐतिहासिक काल। तो अगर आद्य ऐतिहासिक काल की बात करें तो इसका जो टाइम पीरियड माना जाता है वो चौथी शताब्दी से लेके ऐतिहासिक काल तक माना जाता है। ठीक है, देखिए गाइस, अब यहाँ से हमें क्या होगा, आद्य ऐतिहासिक काल से हमें जितने भी स्रोत मिले हैं, ठीक है, वो कहाँ से मिले हैं, या तो वो पुराणों से मिले हैं या फिर साहित्य से मिले हैं। तो इसीलिए इसे कैसा काल कहा जाता है, पौराणिक काल भी कहा जाता है। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बन गया, किस काल को पौराणिक काल कहा जाता है, आद्य ऐतिहासिक काल को पौराणिक काल कहा जाता है। फिर अगर हम बात करें जो हमारा उत्तराखंड राज्य है, इसका प्रथम उल्लेख किस वेद से मिलता है, तो इसका प्रथम उल्लेख मिलता है हमें ऋग्वेद से। ठीक है, ऋग्वेद में इसको क्या बोला गया है, देवभूमि और मनीषियों की यानी मुनियों की भूमि बोला गया है। अब यहाँ पर ऋग्वेद आया है गाइस, तो देख लेते हैं वेद कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए, अगर हम वेदों की बात करें गाइस, ठीक है, वेद हमारे चार प्रकार के होते हैं, सबको पता है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। अब यहाँ से क्वेश्चन क्या बनेगा, सबसे पुराना वेद कौन सा है, तो याद रखिएगा ऋग्वेद सबसे पुराना है। सबसे नवीनतम वेद कौन सा है, तो सबसे नवीनतम वेद कौन सा है, अथर्ववेद है। संगीत वाला वेद कौन सा है, तो सामवेद है। ज-, उसके बाद जादू टोने वाला वेद कौन सा है, जिसमें जादू टोने के बारे में मिलता है, तो अथर्ववेद। इतनी बातें हो गई इसके बारे में। अब हम आते हैं अपने उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में। तो देखिए, उत्तराखंड का सर्वाधिक उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है और ऋग्वेद में इसे क्या बोला गया है गाइस, देवभूमि या मनुष्यों की भूमि बोला गया है। ऋग्वेद के अनुसार प्रलय के बाद इस क्षेत्र के प्राणाग्राम में सप्त ऋषियों ने अपने प्राणों की रक्षा की थी और यहाँ से पुनः सृष्टि प्रारंभ हुई। तो इतनी ही बात होगी हमारी वेदों से। चलते हैं नेक्स्ट गाइस, ब्राह्मण ग्रंथ से। ब्राह्मण ग्रंथ क्या होते हैं, देखिए, इनमें हमें क्या मिलता है, यज्ञ और कर्मकांडों के विधान और इनकी क्रियाओं को समझने के लिए आवश्यक होते हैं। जैसे कोई भी आपको यज्ञ करना है या कर्मकांड करने हैं, उनकी क्या विधि होगी, कैसे वो करनी है, ये सारी जानकारी हमें ब्राह्मण ग्रंथों से मिलती है। अगर हम बात करें इसकी भाषा तो वैदिक संस्कृति की है। ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है यहाँ से, यह पद्य में लिखा गया है। इसको किस में लिखा गया है, पद्य। दो चीज़ें होती है, गद्य में लिखे जाते हैं, दूसरे पद्य में। तो जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो पद्य में लिखा गया है। प्रत्येक वेद के ब्राह्मण ग्रंथ होते हैं। जैसे हमारे चार वेद हैं, हर वेद का अपना क्या होगा, अलग से ब्राह्मण ग्रंथ होगा। ऐतरेय ब्राह्मण की बात करेगा इस, तो ऐतरेय ब्राह्मण इस क्षेत्र के लिए उत्तर कुरु का प्रयोग किया गया है। उत्तर कुरु बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछता है उत्तर कुरु किसे कहा गया है? तो उत्तराखंड को कहा गया है। किसमें कहा गया है? ऐतरेय ब्राह्मण में कहा गया है। तो गाइज ये हो गया हमारे लिए इंपॉर्टेंट। चलते हैं अपने नेक्स्ट पे। तो देखिए ऐतरेय ब्राह्मण में उत्तर कुरु कहा गया है। नेक्स्ट है स्कंद पुराण में पांच हिमालयी क्षेत्र बताए गए हैं। एक क्वेश्चन यहाँ से क्या बनेगा, स्कंद पुराण में कितने हिमालयी क्षेत्र बताए गए हैं? तो पांच हिमालयी क्षेत्र बताए गए हैं। अगर नाम पूछता है तो पहला आ जाता है आपका नेपाल, उसके बाद आ जाएगा आपका मानसखंड, उसके बाद आएगा आपका केदारखंड, और तीसरा आ जाता है आपका, चौथा आ जाएगा जालंधर, और पांचवा आ जाएगा कश्मीर। तो ये या नाम याद रखिएगा, ठीक है। पांच कौन कौन से हो गए? दो तो हमारे उत्तराखंड में हो गए जो अभी वर्तमान में कुमाऊं और गढ़वाल है। पहले क्या बोले जाते थे? मानसखंड और केदारखंड। नेपाल हो गया, जालंधर हो गया और कश्मीर हो गया। उसके बाद अगर बात करें गाइस तो बौद्ध साहित्य जितने भी हैं, बौद्ध साहित्यों में उत्तराखंड को हिमवंत बोला गया है। हिम का मतलब हो गया बर्फ, मतलब बर्फ से ढका हुआ। हिमवंत किस में बोला गया है? बौद्ध साहित्य में बोला गया है। देखिए उसके बाद अगर देखें तो गढ़वाल क्षेत्र। अब देखिए यहाँ से क्या हो जाता है गाइज, हमें जितने भी पुराण मिले हैं वो अलग अलग उत्तर कुरु बोला गया है, किसी में किसी में कूर्मांचल बोला है, किसी में गढ़वाल को किसी अलग नाम से संबोधित किया गया है। तो अगर हम अपने उत्तराखंड की बात करें, जब मैंने आपको भूगोल पढ़ाया था, इस तरीके से मैप में एक पर्वत श्रृंखला थी ये, जो ये हो जाता है आपका गढ़वाल रीजन और नीचे आज आपका आ जाता है कुमाऊं रीजन। तो ये जो पर्वत श्रृंखला है, ये पर्वत श्रृंखला कौन सी है आपकी? नंदा देवी, ठीक है। तो जो पुराने ग्रंथ मिलते हैं उसमें इसे नंदा देवी ना बोलकर क्या बोला गया है? बधाण पर्वत श्रेणी बोला गया है, बधाण पर्वत श्रेणी। और ये पर्वत श्रेणी क्या करती थी गाइज? हमारे उत्तराखंड को दो भागों में डिवाइड करती थी। एक को हमने क्या बोला? गढ़वाल क्षेत्र, और दूसरे को क्या बोला गया? कुमाऊं क्षेत्र बोला गया। पहली चीज़ तो ये हो गई। तो बधाण पर्वत किसका नाम था? बधाण पर्वत नंदा देवी का पुराना नाम था। अब चलते हैं हमारे, जब ये रीजन दो बट गए, एक को बोला गया गढ़वाल और दूसरे को क्या बोला गया? कुमाऊं। तो पहले गढ़वाल की अगर बात करें तो गढ़वाल का जो गठन माना जाता है वो 1515 ईस्वी में माना जाता है, ठीक है। 1515 में सबको पता है हमारे कौन थे? राजा थे अजय पाल। इन्होंने बावन गणों को जीता था और पूरे गढ़वाल का एकीकरण किया था। इसीलिए तब इस नाम को क्या बोला जाता था? गढ़पाल, मतलब गढ़ का रखवाला बोला जाता था। और हमारे इतिहासकार मानते हैं उसके बाद इसका नाम गढ़वाल जो पड़ा था वो 1815 में पड़ा, ठीक है। और ये 1815 में गढ़वाल नाम इसे किसने बोला? मौलाराम जी ने बोला। कुछ इतिहासकारों के अकॉर्डिंग ये है। तो ये याद रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन आ गया है कि गढ़वाल नाम कब प्रयुक्त हुआ। तो गढ़वाल नाम जो बोला गया ये मौलाराम ने कब बोला? 1815 में बोला।
अब चलते हैं, देखिए गढ़वाल में हमारे जो मुख्य मुख्य क्षेत्र हैं, फर्स्ट आता है आपका ऋग्वेद में अलकापुरी को क्या बताया गया है। तो गाइस जो अलकापुरी है इसे ऋग्वेद में कुबेर की राजधानी बोला गया है। धन के देवता हैं हमारे कुबेर, उनकी राजधानी कहाँ पर थी? अलकापुरी में थी। और पूर्वज मनु का निवास स्थान भी कहाँ पर बताया गया है? अलकापुरी में ही बताया गया है। मनु के बारे में आपको पता होगा, प्रथम विधि निर्माता जो हैं वो कौन माने जाते हैं? हमारे मनु माने जाते हैं। तो उनका निवास स्थान भी उत्तराखंड में अलकापुरी को माना जाता है। नेक्स्ट अगर बात करूं तो बाणासुर की जो राजधानी है वो कहाँ थी? ज्योतिषपुर जोशीमठ में थी, जो कि वर्तमान कहाँ पर है आपके? चमोली जिले में स्थित है। फिर बात करें अगर पुलिंद राजा सुबाहु की जो राजधानी थी वो श्रीनगर में थी, और इस श्रीनगर को तब क्या बोला जाता था? श्री क्षेत्र या सुबाहुपुर बोला जाता था। फिर नेक्स्ट पे हम बात करें तो वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठ कुंड, वशिष्ठ काश्रम, ये सारे के सारे भी हमारे गढ़वाल रीजन में स्थित हैं। पर्वत श्रेणी याद रखिएगा गाइज, विसोन नामक पट्टी में टिहरी पे स्थित है। ठीक है, अभी आपके जो समूह गौ का पेपर हुआ था उसमें बना था वशिष्ठ का आश्रम कौन सी पर्वत श्रेणी पर है या कौन सी पट्टी पर है, तो कौन सी पट्टी पर है? विसोन नामक पर्वत श्रेणी पर आपका स्थित है वशिष्ठ का आश्रम, वशिष्ठ कुंड, ये सारे। गाइज I hope कि आपको वीडियो पसंद आ रही है। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो गाइज चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चलते हैं नेक्स्ट पे। तो देखिए गाइज, उसके बाद अगर बात करें बद्रिकाश्रम व कण्वाश्रम नामक प्रसिद्ध विद्यापीठ, उत्तरा गढ़वाल के क्षेत्र की बात करूं तो उस टाइम पे दो विद्यापीठ बताए गए थे। ठीक है, एक आपका था कहाँ पर? बद्रिकाश्रम बोला गया, और दूसरा क्या था? कण्वाश्रम था। अब गाइज जो हमारा कण्वाश्रम है ये फेमस है कहाँ पर, काहे के लिए? यहाँ पर मालिनी नदी के तट पर कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना की थी। ठीक है, अभिज्ञान शाकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया? एक क्वेश्चन तो ये बन जाएगा आपका, किसके द्वारा? कालिदास के द्वारा। कौन सी नदी के किनारे पर? तो मालिनी नदी के किनारे पर। इस अभिज्ञान शाकुंतलम में क्या है गाइस, जो हमारे भरत है, ठीक है, भरत जिनके नाम पर भारत पड़ा था, उनका जन्म स्थान भी इस कण्वाश्रम पे ही माना जाता है। जो शकुंतला थी उन्होंने जन्म दिया था भरत को यहीं मालिनी नदी के तट पर। अगर बात करें हम श्री व्यास जी की, तो बद्रिकाश्रम में षष्टिलक्ष संहिता की रचना की गई थी, किसके द्वारा? व्यास जी के द्वारा। देवप्रयाग को इन्होंने शिरोमणि बताया। तो क्वेश्चन क्या बन सकता है, देवप्रयाग को शिरोमणि किसने बताया? किसने बताया? श्री व्यास ने बताया। नेक्स्ट भी बात करें गाइज, तो महाभारत में केदारनाथ को भृंगतुंग कहा गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ भी चुका है। भृंगतुंग किसको कहा जाता था? तो केदारनाथ को कहा जाता था। भृंगतुंग किसमें कहा गया है? महाभारत में कहा गया है। ठीक है, इसे खस प्रदेश भी कहा गया। जो हमारा गढ़वाल रीजन है इसको क्या बोला गया? खस प्रदेश भी कहा जाता है।
तीसरे पॉइंट की बात करें तो बौद्ध धर्म का सर्वाधिक प्रचार प्रसार खसों के टाइम पे हुआ था। जो हमारी खस जाति के लोग थे उन्हीं के टाइम में बौद्धों का सर्वाधिक प्रचार प्रसार हुआ था। कौशितक कौस्तकी ब्राह्मण में लिखा है वाग्देवी का निवास स्थान बद्री आश्रम है। तो गाइस जो कौस्तकी ब्राह्मण है उसमें बताया गया है कि जो वाग्देवी हैं उनका निवास स्थान कहाँ पर है, बद्री आश्रम में है। नेक्स्ट की बात करें गाइस तो देखिए अब चलते हैं हमारे कुमाऊं क्षेत्र में। तो कुमाऊं क्षेत्र की बात करें तो देखिए ये हमने रीजन पढ़ा, बधाण पर्वत श्रेणी के नीचे वाला पार्ट आपका क्या कहलाता है, कुमाऊं क्षेत्र कहलाता है। कुमाऊं को मानसखंड बोला गया है, ठीक है, और इसे कूर्मांचल भी बोला जाता है। अब गाइज कूर्मांचल की क्या है यहाँ पर मैं बताता हूँ आपको। तो यहाँ पर माना जाता है कि कांतकेश्वर पर्वत पर हमारे भगवान ने क्या किया था, विष्णु भगवान ने कूर्म अवतार धारण किया था, मतलब कछुए का अवतार धारण किया था, ठीक है। तो यहीं पर उसको पहले कूर्मांचल बोला गया, ठीक है, कूर्म अंचल, और बाद में फिर ये चेंज होते होते क्या नाम पड़ गया इसका, कुमाऊं नाम पड़ गया, ऐसा हमारे इतिहासकार मानते हैं। जो कूर्मांचल शब्द है गाइज ये हमारा संस्कृत का शब्द है, ठीक है, जिसका मतलब क्या होता है, कूर्म धन अंचल। तो पहला बात तो ये हो गई गाइज। एक क्वेश्चन डायरेक्ट क्या पूछेगा आपसे, कुमाऊं को क्या बोला जाता है, कुमाऊं का पुराना नाम क्या था, मानसखंड। ऐसे ही बोलेगा गढ़वाल का पुराना नाम, तो गढ़वाल का पुराना नाम क्या था, केदारखंड, ठीक है। उसके बाद उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किसमें मिलता है, ऋग्वेद में। ऐसे ही कुमाऊं क्षेत्र का सर्वाधिक उल्लेख किसमें मिलता है, तो स्कंद पुराण के मानसखंड में हमें मिलता है, ठीक है, ये हो गई। अब अगर वंशों की बात करें गाइज, कौन कौन से वंशों ने यहाँ पर राज किया, तो हमें इतिहास से पता चलता है किरात, किन्नर, विद्याधर, नाग, गंधर्व और यक्ष, ये जो मुख्य जनजातियाँ थी इन्होंने हमारे उत्तराखंड में क्या किया, राज किया, या कह सकते हो उनका यहाँ पर क्या था, निवास स्थान था। तो यक्षों का जो प्रमाण मिलता है गाइज, ये हमें जाखन देवी मंदिर जो कि अल्मोड़ा में स्थित है वहाँ से प्राप्त होता है। गाइज डायरेक्ट आपको फैक्चुअल बेस्ड डेटा दे रहा हूँ मैं, कोई भी ऐसा नहीं कि पाँच छः लाइन की आपको हर में थ्योरी दे दी जाए फिर आप उसे पढ़ो। तो फैक्चुअल डेटा उस, इससे क्या होता है, एक तो एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, दूसरा जब आपका एग्जाम टाइम होता है तो उस टाइम पे आपको क्या करना है, एक बार अपने नोट्स देखने हैं, उसके बाद जैसे ही वो फिर आपको क्या हो जाती है, एक कहानी की तरह माइंड में खुद ब खुद आ जाता है। चलते हैं नेक्स्ट पे। तो देखिए अगर नाग जातियों की बात करें, नाग जातियों का जो सबसे प्रसिद्ध मंदिर माने जाता है वो बिनाग या बेनीनाग है। पूछता है बिनाग या बेनीनाग मंदिर कहाँ पर स्थित है, तो ये गाइज स्थित है आपके पिथौरागढ़ में, ठीक है। और भी इनके बहुत सारे मंदिर हैं, सुंदरी नाग, आदि नाग, धूमरी नाग, धौली नाग, काली नाग, बट जो मेन मंदिर है कौन है, बिनाग और बेनीनाग, जो कि पिथौरागढ़ में स्थित है।
उसके बाद अगर बात करें किरातों के वंशज की, तो किरातों की सबसे पहला क्वेश्चन ये कौन सी जनजाति के थे? इन्हें आदिवासी जनजाति भी बोला जाता था किरातों को, ठीक है। इनका निवास स्थान कहाँ पर था गाइज? अस्कोट, डीडी हाट जो कि पिथौरागढ़ में है, और ये मुंडा भाषा का प्रयोग करते थे। दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनका निवास स्थान अस्कोट, डीडी हाट, और भाषा किसका यूज करते थे? मुंडा भाषा का यूज करते थे। तो क्या हुआ, पहले ये हमारी आदिवासी जनजाति आ गई कोल किरात, इसके बाद धीरे धीरे हमारा क्या हुआ, राजपूतों का शासन होने लगा। तो राजपूतों के शासन से पहले किसका शासन था ये पूछता है, तो याद रखिएगा राजपूतों से शासन से पहले कुमाऊं में खस जाति का आधिपत्य था। मतलब जैसे हम पढ़ेंगे अभी चंद राजवंश और परमार राजवंश, ठीक है, उससे पहले कुणिंद और कार्तिकेयपुर, इनसे पहले किसका यहाँ पर राज था? खसों का राज था। और खसों के टाइम में ही बौद्ध धर्म का सबसे ज़्यादा क्या हुआ था, प्रचार प्रसार हुआ था। चलते हैं नेक्स्ट पे। तो देखिए गाइज, इतना आद्य ऐतिहासिक काल हो गया जो हमें पता चलता है अपने वेदों से, पुराणों से, महाभारत और रामायण इनसे, ठीक है। अब हमें क्या मिले हैं, उत्तराखंड से कुछ लेख भी मिले हैं, जिन लेखों से हमें पता चलता है कि ये लेख किसके हैं, यहाँ पर किस राजा का शासन था या किस वंश का शासन था। तो देख लेते हैं उन लेखों के बारे में। तो पहला जो लेख आता है गाइज वो आपका आता है कालसी शिलालेख, ठीक है। सबको पता है जो कालसी शिलालेख है वो हमारा किसका है, अशोक का है। अशोक ने दो सौ सत्तावन ईस्वी पूर्व एक अभिलेख कालसी में स्थापित किया। कालसी कहाँ पर है पहला ये पूछता है, तो देहरादून में टॉन्स और यमुना नदी के संगम पर स्थित है आपका कालसी। यह अभिलेख किस भाषा में है अगर पूछता है तो यह किस में है, पाली भाषा में स्थित है, पाली भाषा में लिखा गया है। अगर बात करें गाइज इसमें लिखा क्या है, तो इसमें लिखा गया है कि मैंने अपने राज्य में हर स्थान पर मनुष्य और पशुओं की चिकित्सा की व्यवस्था कर दी है। अशोक ने अपने टाइम पे ये लिखा था जब ये अभिलेख लिखवाया था कि मैंने अब जो है अपने राज्य में मानवों और पशुओं दोनों के लिए क्या कर दी है, चिकित्सा की व्यवस्था कर दी है। दूसरा जो अभिलेख मिला है गाइज वो हमें मिला है राजकुमारी ईश्वरा का लाखा मंडल। यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है गाइज, इसी कालसी अभिलेख से हमें पता है कि जो हमारा उत्तराखंड है उस पर मौर्यों का भी क्या था, शासनकाल था। और इसी में यहाँ पर एक बात और बताऊं आपको, कालसी अभिलेख में यहाँ के लोगों को पुलिंद और अपारांत कहा जाता था, ठीक है, वो हम आगे कुलिंद राजवंश में पढ़ेंगे वैसे ऐतिहासिक काल में। तो दूसरे अभिलेख की बात करूँ गाइज तो वो है राजकुमारी ईश्वरा का लाखा मंडल शिलालेख, ठीक है। पहला क्वेश्चन पूछा हुआ है राजकुमारी ईश्वरा का शिलालेख कहाँ से मिला है, तो लाखा मंडल से मिला है। लाखा मंडल कहाँ पर स्थित है आपके, देहरादून के जौनसार बाबर स्थित। इसमें क्या किया है, राजकुमारी ईश्वरा का शिलालेख प्राप्त हुआ। राजकुमारी ईश्वरा के पिता का नाम भास्कर वर्मन था। इनके पति जालंधर के राजकुमार चंद्रगुप्त थे, ठीक है।
लास्ट पॉइंट इंपॉर्टेंट है गाइज, इस शिलालेख से यदुवंशी पांडवों यादवों के राज्य की पुष्टि हुई। तो पूछता है कि किस शिलालेख से यदुवंशी यादवों के राज्य की पुष्टि होती है, तो राजकुमारी ईश्वरा के लाखामंडल शिलालेख से होती है। चलते हैं और कुछ अभिलेख मिले हैं उनकी ओर गाइज। तो पहला है आपका मोती पीठिका लेख, ठीक है। मूर्ति पीठिका लेख में क्या है, देवलगढ़ तथा कौलसारी से हमें ये प्राप्त हुआ है। ऐसे ही हमें त्रिशूल लेख मिले हैं। त्रिशूल लेख में क्या है गाइज, ये गोपेश्वर और बाड़ाहाट से मिले हैं। तो बाड़ाहाट आपको पता है किसका प्राचीन नाम है, उत्तरकाशी का प्राचीन नाम है। रुद्रशिव मंदिर है एक, यहाँ से हमें दो त्रिशूल लेख मिले हैं। उसमें से एक त्रिशूल लेख तो है आपका नागपति नाग का और दूसरा है आपका अशोक चल का। तो नागपति नाग के त्रिशूल लेख से हमें पता चलता है कि छठी शताब्दी में नागपति नाग मतलब नागवंश के शासकों ने यहाँ पर क्या कर लिया था, अपना आधिपत्य जमा लिया था। दूसरा अगर अशोक चल की बात करें गाइस, तो अशोक चल नेपाल का राजा था और इसने बारहवीं शताब्दी में इस क्षेत्र को क्या कर लिया था, जीत लिया था। चलते हैं नेक्स्ट पे गाइस। ऐसे ही हमें क्या मिली है, लेख मिले हैं। ये तो हो गए हमारे शिलालेख। उसके बाद ऐसे ही कुछ मुद्राएं भी मिली हैं जिससे हमें आद्य ऐतिहासिक काल के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो लेखों की मुद्राओं की बात करें, पहला जो मुद्रा है कुषाणकालीन मुद्राएं हैं, मतलब वो मुद्राएं जो हमें बताती है कि यहाँ पर कुषाण लोगों ने भी शासन किया था। तो देखिए प्रथम एवं द्वितीय सदी में ये मुद्राएं मुनि की रेती, ऋषिकेश तथा सुनमाड़ी से मिली हैं। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या हो गया, कुषाणकालीन मुद्राएं कहाँ से मिली हैं, तो मुनि की रेती ऋषिकेश में और सुमाड़ी नामक जगह से मिली हैं, ठीक है। दूसरा, यहाँ से ईंटों पर उत्कीर्ण लेख भी मिले हैं। ईंटों पर उत्कीर्ण लेख का मतलब क्या हो गया गाइस, जो ईंट होती है दीवारों में उन पर भी क्या किए गए हैं, कुछ लिखा गया है। तो ये कहाँ से मिला है हमें, नैनीताल और बाड़वाला जो कि देहरादून में है, वहाँ से हमें मिला है क्या, ईंटों पर उत्कीर्णन लेख। ऐसे ही आपने देखा होगा अगर पुराने मंदिरों की दीवारों पर भी कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, तो उन्हें क्या कहा जाता है, मंदिरों की दीवारों पर उत्कीर्ण लेख। ये हमें मिले हैं गोपेश्वर, नाला, कालीमठ और केदारनाथ स्थान से। ऐसे ही जो हमें गुफाएं मिली हैं गाइस, गुफाओं की दीवारों पर भी लेखों को उत्कीर्णन किया गया है। तो ये गुफाएं हैं देवप्रयाग, वामन गुहा, कल्पनाथ। अगर बात करें मुद्रा लेख की, मुद्रा लेख का मतलब होता है जो मुद्राएं चलती थी पुराने टाइम पे, राजा लोग उस पर क्या करते थे, कुछ लेख भी अंकित करवाते थे। तो उन मुद्राओं से हमें पता चला है कि ये इस राजा का था और ये इस वंश से संबंधित था। तो इसकी बात करें गाइस मुद्रा लेख की, तो मोरध्वज, मोरध्वज स्तूप से तीसरी शताब्दी का मुद्रा लेख मिला है, ठीक है। कार्तिकेयपुर राजाओं के ताम्रपत्री लेख भी मिले हैं। ताम्रपत्री लेख क्या होते हैं गाइज, पुराने टाइम पे जब कागज का क्या था, कागज का प्रचलन बाद में शुरू हुआ, तो कागज में ना लिख के लोग ताम्रपत्र पर लिख दिया करते थे, वही क्या कहलाए आपके ताम्रपत्र लेख कहलाए। तो पांडुकेश्वर में चार ताम्रपत्र लेख मिले हैं, कंडारा से एक, चंपावत से एक और बैजनाथ। इन जगहों से हमें क्या मिले हैं, हमारे कार्तिकेयपुर राजाओं के ताम्रपत्री लेख प्राप्त हुए हैं।
तो गाइज ये था हमारा पूरा आद्य ऐतिहासिक काल। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसमें जो आप इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन है मैं वो भी आपको बता देता हूँ। देखिए, पहला आता है आपका तारीख मुबारक शाही में कुमाऊं क्षेत्र का वर्णन मिलता है। तो क्वेश्चन क्या बनेगा आपका, तारीख मुबारक शाही में किसका वर्णन मिलता है? तो किसका वर्णन मिलता है? कुमाऊं क्षेत्र का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट, बहा एवं वायुपुराण महाभारत ग्रंथ में कुमाऊं क्षेत्र में किन्नर, यक्ष, तंगव, किरात, गंधर्व, विद्याधर, नाग आदि जनजातियों का उल्लेख है। तो ये याद रखना है आपको, बहा एवं वायुपुराण महाभारत ग्रंथ में इन जनजातियों के बारे में हमें पता चलता है। नेक्स्ट की बात करें गाइज, तो शिवजी के पुत्र कार्तिकेय का जन्म स्थल जो है वो कहाँ पर माना जाता है? जागेश्वर में माना जाता है। ठीक है, जब यज्ञ हुआ था तो यज्ञ के बाद इन्होंने, भगवान शिव ने यहाँ पर अपनी यज्ञ आराधना की थी और उस आराधना के बाद क्या हुआ है, कार्तिकेयपुर का जन्म होता है। तो कहाँ पर होता है? जागेश्वर में। नेक्स्ट की बात करें गाइज, तो उत्तराखंड में गंधर्व तथा अप्सराओं का निवास स्थान माना जाता है। तो जो गंधर्व और अप्सराएं रहते थे वो कहाँ पर रहते थे? गंगा द्वार यानी हरिद्वार की बात चल रही है, हरिद्वार में उनका निवास स्थान बताया गया है। नेक्स्ट की बात करें तो उत्तराखंड में कुणिंद विषय का उल्लेख तीन पर्व पदों नहीं होगा गाइस, ये पर्वों होगा, तीन पर्वों से मिलता है। वो तीन पर्व कौन से हैं? सभा पर्व, आरण्य पर्व और विष्णु पर्व। इन तीनों पर्वों से हमें कुणिंद विषय का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तराखंड के आदि निवासी किरात, खस, शक, मुंडा प्राचीन ग्रंथों में पतित पावनी गंगा नदी एवं जगत माता दुर्गा पार्वती को किराती कहा जाता है। तो गाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो गंगा और दुर्गा पार्वती को क्या कहा जाता था पुरा, पुराने ग्रंथों में, तो क्या कहा जाता था? किराती नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट, पर्वतीय क्षेत्रों में गंगा की घाटियों के निवासी भी किराती कहलाते थे। तो जो पुराने ग्रंथ थे गाइज, उनमें जो पर्वत क्षेत्रों की गंगा घाटियों पर रहते थे उन्हें भी क्या बोला जाता था? किराती बोला जाता था। नेक्स्ट है, वशिष्ठ ने किरात भूमि टिहरी गढ़वाल क्षेत्र की महिमा का वर्णन करते हुए शिवधाम कहा है। तो गाइज जैसे कि आपको पता है, जब हमारे भगवान राम को वनवास हो जाता है तो वशिष्ठ जो उनके गुरु होते हैं वो भी कहाँ चले जाते हैं? तपस्या के लिए चले जाते हैं। और वो तपस्या के लिए कहाँ पर आते हैं? आपके टिहरी गढ़वाल में आते हैं। उसके बाद जब उनका वन, जब वनवास पूरा होता है भगवान राम का, तो राम जी लक्ष्मण जी को भेजते हैं वशिष्ठ जी को वापस लाने के लिए। तो वहीं पर यह वर्णन किया गया है उनके द्वारा, उन्होंने इस क्षेत्र को क्या बोला है? शिवधाम से संबोधित किया है। नेक्स्ट, महादेव शिवजी और पांडुपुत्र अर्जुन का तुमुल संग्राम श्रीनगर में हुआ था, जो अब विल्लव केदार के नाम से जाना जाता है। तो गाइज क्या हुआ था, महादेव शिवजी और अर्जुन जो थे पांडव पुत्र, उनके बीच तुमुल संग्राम हुआ था, जिनमें जो किरात लोग थे, ठीक है, उन्होंने शिवजी की तरफ से युद्ध लड़ा था। यह युद्ध कहाँ पर लड़ा गया? अपने उत्तराखंड के श्रीनगर के पास जो क्षेत्र है वह भी वर्तमान में क्या कहला जाता है? विल्लव केदार कहा जाता है। तो गाइज ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी।
मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स, गुड बाय।